दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो है ऑल्टो K10 और जो एस्प्रेसो है, इन दोनों के बीच के कंपैरिजन में है, क्योंकि दोनों ही जो गाड़ियाँ आती हैं इनका जो प्राइस है लगभग बराबर है, ऑलमोस्ट सेम है, ज़्यादा बड़ा डिफरेंस यहाँ पे नहीं आता। बट डिफरेंस इस चीज़ में आता है कि कौन सी गाड़ी आपको क्या चीज़ ज़्यादा ऑफर कर जाती है। ये जो K10 है अभी कुछ टाइम पहले ही आई है और लोगों को इसका जो लुक है और जो प्राइस है वो बिल्कुल भी नहीं भा रहा है। लोग कह रहे हैं मतलब गाड़ी का प्राइस कुछ ज़्यादा ही ओवर कर दिया, इतनी की तो ऑल्टो ही नहीं होनी चाहिए थी यार। पहले के ज़माने में ऑल्टो कहाँ आपको चार पाँच लाख में टॉप मॉडल मिल जाता, चार लाख में टॉप मॉडल आता था पाँच छः साल पहले, और आज देखो इस गाड़ी का साढ़े छः लाख रुपये का टॉप मॉडल मिला, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। वहीं पे अगर आप एस्प्रेसो को देखो तो उतने ही प्राइस में एस्प्रेसो आती है और आपको एस्प्रेसो में इसकी जो डायनेमिक्स है ज़्यादा मिल जाते हैं, मतलब अच्छी हाइट मिल जाती है, ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा मिल जाता है और कैबिन स्पेस ऑल्टो से ज़्यादा बेटर बन जाती है। तो इन चीज़ों को यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे, खाली डायमेंशन ही नहीं, मतलब प्राइस में कितना डिफरेंस है, फीचर्स में कितना डिफरेंस आता है, इंजन हो गया, ऐसी चीज़ों को भी यहाँ पर हम ज़रा नोटिस करते हैं। तो देखो भाई, अगर प्राइस वाइज बात करूँ तो ये जो K10 का टॉप मॉडल आप देख रहे हो, बिल्कुल टॉप मॉडल प्लस वाला मॉडल खड़ा है और ये आपको ऑन द रोड लगभग लगभग साढ़े छः लाख रुपए तक पड़ जाता है विद बेसिक एक्सेसरीज के साथ। अगर आप और भी एक्सेसरीज लगाओगे तो फिर वो आपको मतलब और भी ऊपर तक चली जाएगी। और वहीं अगर आप एस्प्रेसो देखते हो तो ये भी इसका वी एक्स आई मॉडल यहाँ पे देख रहे हैं और ये आपको ऑन the road लगभग लगभग छः सवा छः सवा छः लाख रुपए तक देखने को पड़ जाएगा, जो कि ऑल्टो K10 से काफ़ी सस्ता है। मतलब ऑल्टो K10 के मुकाबले बीस तीस हज़ार रुपये की गाड़ी आपको सस्ती मिल रही है। दूसरा, अगर लुक की बात करें तो इसके जो डायमेंशंस हैं इससे ज़्यादा है, मतलब इससे ज़्यादा ऊंची लग रही है। फ्रंट लुक ही अगर आप चेक करते हो तो ये ज़्यादा बल्कि लगती है, ऐसा लग रहा है, हल्का लगा कि एसयूवी जैसा फील देने की कोशिश कर रही है आपको। वहीं ऑल्टो का फ्रंट लुक थोड़ा छोटा है और बिल्कुल स्लिम सा दे रखा है। बाकी लाइट्स दोनों की बराबर ही है, मतलब कोई ज़्यादा बड़ी नहीं है, बिल्कुल सेम है। सेम आपको दोनों गाड़ी में सेम विजिबिलिटी मिलती है। हाँ, दोनों में आपको फॉग लैम्प के ऑप्शन नहीं मिलते हैं। और अगर इंजन की बात करें तो दोनों ही गाड़ी में आपको हज़ार सीसी का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें भी हज़ार सीसी आता है, इसमें भी हज़ार सीसी आता है। ये देखो भाई, जैसे मैं कह नहीं रहा था, बिल्कुल सेम है। यहाँ पे भी आपको हज़ार सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिल रहा है इस K10 में, और यहाँ पे देखोगे तो इसमें भी आपको हज़ार सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिल जाता है। दोनों ही बहुत अच्छे इंजन है, बहुत अच्छी रिफाइन है। दोनों ही गाड़ियाँ आपको चौबीस पच्चीस का माइलेज निकाल के दे देती है। जिसमें कह रहा था ना, कोई डिफरेंस यहाँ पे इंजन परफॉर्मेंस में, माइलेज में ऐसा नहीं आता है। लेकिन वही अगर मैं टायर की साइज़ की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ा डिफरेंस मिल जाता है कि ऑल्टो K10 में आपको तेरह इंच की स्टील रिम मिलते हैं, दोनों में स्टील रिम आते हैं, लेकिन इसमें आपको तेरह इंच की मिलेंगे। और वहीं अगर आप एस्प्रेसो में देखोगे तो इसमें आपको चौदह इंच की मिलते हैं। तो एक इंच से भी काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है, गाड़ी की जो कंफर्ट होता है, स्टेबिलिटी होती है, दोनों में काफ़ी फ़र्क नज़र आपको आ जाएगा। अगर आप ग्राउंड क्लियरेंस को भी नोटिस करते हो तो जो एस्प्रेसो है इसमें आपको K10 के मुकाबले ज़्यादा अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, अभी देखने में उतना आपको नोटिस नहीं हो पा रहा, लेकिन आप जब गाड़ी को सामने खुद अपनी आंखों से देखोगे, खुद इस चीज़ को चेक करोगे तो आप कह सकते हो कि हाँ, एस्प्रेसो में आपको एक अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। तो छोटे मोटे गड्ढे में से, ब्रेक स्पीड ब्रेकर्स में से ये गाड़ी ज़्यादा अच्छे से निकल जाती है। बाकी दोनों की जो इंडिकेटर्स हैं आपको यहाँ पैनल में मिल जाते हैं। दोनों में सेम टाइप के आपको जो ओ आर वी में वैसे ही मिलेंगे। मैनुअली इनको फोल्ड करना पड़ेगा और इनको एडजस्ट भी आपको अंदर से मैनुअली करना पड़ता है। दोनों गाड़ियों में सेम फंक्शन दे रखा है।
बाकी यहाँ पे लेकिन जो ऑल्टो के टेन के डोर हैंडल्स है, इसमें आपको बॉडी कलर मिल जाएगा इस तरह से। वहीं अगर आप एस्प्रेसो में देखोगे तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर नहीं मिलता, तो इस चीज़ में के टेन में आपको एक छोटा सा फ़ायदा मिल जाएगा। बूट स्पेस की यहाँ पे बात करते हैं तो जो ऑल्टो के टेन है, इसमें आपको एस्प्रेसो के मुकाबले स्पेसिंग जो है बूट में थोड़ी कम मिलती है। ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, यहाँ पे आपको 214 लीटर की मिल जाती है। इस तरह से अगर आप देखोगे ये स्पेसिंग है। वहीं अगर आप एस्प्रेसो में देखोगे तो इसमें आपको 240 लीटर की मिल जाती है। थोड़ा सा डिफरेंस है, मतलब इतना डिफरेंस आप कह सकते हो थोड़ी ज़्यादा आपको मिलेगी। अब वीडियो में अगर आप क्लियरली देख नहीं पा रहे होगे, लेकिन अगर आप एक्चुअल में इनको देखोगे तो देखते ही लग जाएगा कि हाँ थोड़ी सी ज़्यादा स्पेसिंग आपको एस्प्रेसो में मिलती है। बाकी इसमें आपको 27 लीटर का जो फ्यूल टैंक है एस्प्रेसो में मिल जाता है। और वही अगर के टेन की बात करें तो उसमें भी आपको 27 लीटर का ही फ्यूल टैंक मिलेगा। पीछे के लुक अगर आप दोनों ही गाड़ी को देखो तो उतने कुछ खास नहीं है, दोनों में ही आपको जो बॉक्सी बॉक्सी जैसा डिज़ाइन है वो मिलता है। तो आप बताना आपको दोनों में से किस गाड़ी का लुक वैसे ज़्यादा अच्छा लगता है। भले हम ये पीछे की लुक की बात करें, फ्रंट लुक की हम बात करते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा एक मिनी एसयूवी जैसा फील कंपनी ने देने की कोशिश करी है, तो थोड़ी ज़्यादा लंबी और चौड़ी लगती है के टेन के मुकाबले। तो किसका लुक ज़्यादा अच्छा लगता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। लेकिन बैक सीट का जो कंफर्ट है वो एस्प्रेसो में थोड़ा ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। सीट दिखने में दोनों ही गाड़ी में सेम है। अगर मैं इसकी सीट दिखाता हूँ पीछे की कुछ इस तरह से मिलती हैं। ये जो देख रहे हो एक्चुअल में इसमें आपको सीट कवर लगा के दे रखे हैं, पहले से लगी हुई नहीं आते, और पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी नहीं मिलते, नॉर्मल ऐसे वाले फिक्स वाले मिलते हैं। ये देखो भाई के टेन में कुछ इस तरह का हिसाब है, सेम वही डिज़ाइन है, उस वैसी सीट्स आपको मिलती हैं, वैसी आपको हेडरेस्ट दे रखे हैं। क्योंकि जो कंफर्ट है ना इस एस्प्रेसो में ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, क्योंकि इसके डायमेंशंस इसके मुकाबले थोड़े ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ पे अंदर जो दो लोग हैं ज़्यादा कंफर्टेबल होकर बैठ जाएंगे, तीसरे वाला जो बंदा बीच में बैठेगा उसको थोड़ा सा कम एडजस्ट होना पड़ेगा। हाँ, लेकिन दोनों गाड़ियों में यहाँ पे एक चीज़ बहुत कॉमन है कि अगर आप देखते हो यहाँ पे तो इसमें पीछे की जो विंडो है उसको घुमाने के लिए आपको ये वाला ऑप्शन मिलता है, मैनुअली आपको इस तरह से घुमाना पड़ेगा। और वहीं अगर आप एस्प्रेसो में भी देखोगे तो यहाँ पे भी वही चीज़ आपको दे रखी है। तो एक चीज़ यहाँ पे दोनों ही गाड़ी में काफ़ी कॉमन है। और अगर इंटीरियर की बात करते हैं तो देखो भाई सेम जो फीचर्स हैं, ये वाला जो फीचर है सेम आपको ऑल्टो के टेन में मिलते हैं, सेम फीचर शेयर करती है, सेम मतलब एसी हो गया, वही लोड का चार्जिंग सॉकेट, हर चीज़ वही मिल रही है। बस फ़र्क इतना है इसका जो डिज़ाइन है थोड़ा डिफरेंट है। इसमें सभी चीज़ें आपको सेंट्रल कंसोल में मिल रही है, वैसे ही आपको विंडो के जो कंट्रोल है यहीं पे मिल जाते हैं, कोई डिफरेंट नहीं, बस डिज़ाइन का डिफरेंस आता है यहाँ पे। और यही चीज़ लोगों को मेरे ख्याल से उतनी नहीं भा पाती है, क्योंकि हम लोग इसमें कहता हूँ ना हर वीडियो में ये जो चीज़ होती है हमें यहाँ पे देखने की आदत होती है, तो लोगों को ये डिज़ाइन उतना नहीं भा पाता। तो लोग एंट्री के डिज़ाइन में हम जो के टेन है उसको आगे रखना चाहेंगे कि वो चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है। छोटी गाड़ी में सिंपल सिंपल चीज़ें ज़्यादा बेटर रहती है। लेकिन यहाँ पे एक प्लस पॉइंट है कि अगर आप एक्स सीरीज में जाओगे ना तो इसमें आप कॉस्मेटिक चेंजेस काफ़ी सारी चीज़ें लगा सकते हो। एसी वेंट के बाहर आप कुछ ग्राफिक्स लगवाना हो, ऐसी चीज़ें करना हो तो वो सब चीज़ लगा सकते हो, जो कि ऊपर के मॉडल में थोड़ा अच्छा भी लगता है। और जो के टेन जिसमें कह रहा था ना, के टेन का इंटीरियर भी सेम वैसा ही दिखेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ हो गई है, जो अभी के टेन का शूट कर रहा था तो वाली गाड़ी जा चुकी है, यहाँ पे दूसरा मॉडल आ गया है, उसके एक नीचे वाला मॉडल जिसमें आपको टच स्क्रीन नहीं मिलती है। तो अब देखा जाए तो एक तरह से यहाँ पे दोनों सेम मॉडल खड़े हो चुके हैं। लेकिन जैसा मैं कह रहा था ना, इंटीरियर बिल्कुल सेम है, फर्क इतना है इसमें ये चीज़ स्पीडोमीटर है यहाँ पे दे रखा है, एस्प्रेसो में वही चीज़ यहाँ पे दे रखी है, तो लुक डिफरेंट बन जाता है। बाकी अगर आप गौर करोगे तो बिल्कुल सेम है, कोई डिफरेंस ही नहीं है, इसीलिए लोग इसके लुक को थोड़ा अंदर से ज़्यादा पसंद करते हैं। बाकी देखो फंक्शन सारे वही हैं, वही इस क्या कहते हैं पावर विंडो कंट्रोल आपको यहीं पे दे रखे हैं, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग, सब कुछ वैसा ही है, सेम वही फंक्शन है, कोई डिफरेंस नहीं है यहाँ पे। एक चीज़ और कॉमन है, भले आप इस गाड़ी का टॉप मॉडल लेते हो, सेकंड टॉप मॉडल लेते हो, भले मैं इसकी बात करूँ इसकी बात करूँ, दोनों में से किसी भी गाड़ी के अगर आप top model, second top model, third base model ऐसे कुछ भी लेते हो तो बाहर से देख के बता ही नहीं सकते हो कि कौन सा मॉडल खड़ा है, क्योंकि देखो फॉग लैम्प ऊपर के मॉडल में भी नहीं आ रहे हैं, सेम वैसी हेलोजन हेडलैम्प्स हैं, डीआरएल्स का ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, सब कुछ भी एलॉय व्हील्स इनमें आते नहीं है, लगाने आपको एक्स सीरीज में आके पड़ेंगे, ठीक है। दोनों ही गाड़ी की बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैं, तो बाहर से देख के तो पहचान ही सकते हो कि कौन सा मॉडल खड़ा है, कौन सा टॉप है, बेस है, मिड मॉडल है। जब इंटीरियर में जाओगे तभी आपको पता चल पाएगा कि हाँ यार ये तो ये वाला मॉडल खड़ा है। लेकिन मेरे हिसाब से क्या है ना, के टेन से जाने से अच्छा आप एस्प्रेसो में जा सकते हो, क्योंकि उतने ही प्राइस में, उससे कम दाम में आपको एस्प्रेसो मिल जा रही है, डायमेंशन उसमें ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं, थोड़ा एक अच्छा कंफर्ट उसमें मिल जाएगा। भले इंटीरियर उतना अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन ठीक है, प्रैक्टिकलिटी वाइज देखा है तो एस्प्रेसो के टेन से ज़्यादा अच्छी है। बाकी आपको जो लगे, जो आपको सूटेबल लगे, आपको जिसका लुक अच्छा लग रहा है, जो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल फील हो रही है, आप वो गाड़ी ले सकते हो। लेकिन मेरा काम तो बस इतना था कि आपको बताना किस कितने प्राइस में क्या क्या गाड़ी आपको क्या ऑफर कर रही है। प्राइस में वैसे मैं आपको बता चुका हूँ, ये आपको टॉप मॉडल लगभग लगभग साढ़े छः लाख रुपए का पड़ जाएगा। वैसे अभी मैं सर आपको बताना है टॉप मॉडल नहीं है, इसके नीचे वाला मॉडल आ चुका है, वाला मॉडल चला गया। तो फिर भी देख रहे हो टॉप मॉडल में और second top second top model में कोई डिफरेंस ही नहीं है। तो कहा है, खैर अगर टॉप मॉडल वो आपको साढ़े छः तक पड़ जा रहा है और ये जो मॉडल है ये आपको सवा छः लाख रुपए तक पड़ जाएगा, मतलब बीस तीस हज़ार रुपये का डिफरेंस है दोनों गाड़ी में। आपको क्या लगता है कौन सी गाड़ी बढ़िया है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। बहुत जल्द मिलते हैं आपको ऐसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।